चलिए तो बात करने वाले हैं डिक्सन टेक के बारे में। देखिए स्टॉक्स के अंदर लगातार गिरावट का माहौल जारी है और अगर कल की ही बात करें तो लगभग एक परसेंट की गिरावट आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली। यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन इस समय ये खड़ा हो रहा है कि गिरावट में किन स्टॉक्स को हम लोग को खरीदना चाहिए, किन स्टॉक्स के अंदर हम लोग को पोजीशन क्रिएट करनी चाहिए। तो दोस्तों वैसे तो काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं निफ्टी फिफ्टी के अंदर, निफ्टी हंड्रेड के अंदर, Nifty small cap, Nifty five hundred, काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं। अब देखा जाए तो प्राइस काफ़ी ज़्यादा है इस कंपनी का, लगभग चार हज़ार एक सौ चौरासी रुपये के आसपास स्टॉक चल रहा है। तो एक शेयर खरीदने के लिए लगभग लगभग चार हज़ार रुपये की कीमत हम लोग को पे करनी पड़ेगी। पर दोस्तों अगर वॉलेटिलिटी के हिसाब से देखा जाए तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा मोमेंटम इस कंपनी के अंदर हम लोग को दिखाई देता है। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि जिन कंपनियों के अच्छे खासे नतीजे हम लोग को दिखाई दे रहे हैं, जिन कंपनियों के फंडामेंटल्स मजबूत हैं, तो उन कंपनियों के अंदर निवेश कीजिएगा, बाजार इधर से उधर हो जाएगा, उन कंपनियों का कुछ नहीं बिगड़ेगा, वापस से वे कंपनियां जो है रिकवर करती हुई नजर आएंगी, अच्छा खासा मोमेंटम आपको उन कंपनियों के अंदर देखने को मिलेगा। अब अगर स्टॉक्स की बात करें तो कल के दिन भी आपको इसके अंदर गिरावट देखने को मिली। पाँच दिन से लगातार ये स्टॉक्स गिर रहा है। ऊपर की बात करते हैं तो तिरालीस सौ इकहत्तर रुपये के आसपास के लेवल हम लोग को दिखाई दिए। पिछले एक महीने का मोमेंटम देखें तो हमें इस कंपनी के अंदर तेजी देखने को मिल रही थी, वापस से इस कंपनी के अंदर हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो दोस्तों ऐसी कंपनियां आपको पिक करके चलनी है जिन कंपनियां जिन कंपनियों के अंदर हम लोग को जो है अच्छा खासा रुझान देखने को मिल रहा था उनके बिजनेस के अंदर, बट लगातार उनके अंदर हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। तो ऐसे स्टॉक्स अगर आप पकड़ कर चलते हैं तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा मुनाफा, अच्छा खासा रिटर्न भी आपके बनते हुए नजर आते हैं। पिछले छः महीने के अंदर लगातार जो है तेज़ी का रुझान इस कंपनी के अंदर देखा है और नीचे के लेवल से अच्छी खासी तेज़ी इसके अंदर बनती हुई नजर आई। ओवरऑल अगर रिटर्न की बात करते हैं तो लगभग उनहत्तर परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। इसी तरीके से अगर पिछले एक साल का मोमेंटम देखें तो स्टॉक्स के अंदर लगभग तीन सौ सोलह परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न हमारे बन चुके हैं। और अगर लॉन्ग टर्म का व्यू देखें तो ये कंपनी लगभग दो हज़ार सत्रह के अंदर लिस्ट हुई थी N S E B S E के अंदर, पाँच सौ इकतीस रुपये का मात्र भाव था और वहाँ से लेकर अब तक अगर रिटर्न देखें तो छः सौ छियासी परसेंट के रिटर्न इसके अंदर हम लोग के बन चुके हैं। जब ये स्टॉक्स काफ़ी ऊपर पहुँच गया था तो किसी ने उम्मीद भी नहीं की होगी कि लगभग बीस हज़ार तक के लेवल हमें इसके अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद में ये स्टॉक स्प्लिट हुआ और स्प्लिट होने के बाद में हम लोग को जो प्राइस देखने को मिला, आज ये वही प्राइस हम लोग को दिखाई दे रहा है लगभग चार हज़ार के आसपास उस समय हम लोग को दिखाई दिया था। तब भी काफ़ी सारे लोगों ने इसके अंदर माल उठाया था और ये स्टॉक्स के अंदर जो है अच्छे खासे मूवमेंट हम लोग को ऊपर के लेवल ऊपर की तरफ भी देखने को मिले थे और उसके बाद इसके अंदर हम लोग को गिरावट भी देखने को मिली थी। ओवरऑल देखा जाए तो बेहतरीन कंपनी दिखाई दे रही है, फंडामेंटल्स मजबूत हैं, लॉन्ग टर्म के लिए पकड़ के चलेगा, अच्छा खासा मुनाफा जो है आपको इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल मिल सकें। Thank you so much for watching.